आप सुन रहे हैं किताब Asbaq e Tareekh। सब हेडिंग एक ख़ानदानी झगड़ा जो पूरी तारीख़ पर छा गया। जंग कादसिया चौदह हिजरी में जब दोनों फ़ौजें एक दूसरे के सामने खड़ी थीं, ईरानी लश्कर से उनका एक मशहूर पहलवान घोड़े पर सवार होकर निकला। इस्लामी लश्कर से आसिम बिन उमरो उसके साथ मुकाबले के लिए बाहर आए। अभी एक दो बार ही हुए थे कि ईरानी शह सवार भागा। आसिम बिन उमरो ने उसका पीछा किया। वो अपने लश्कर की सफ़े अव्वल के करीब तक जा चुका था कि आसिम बिन उमरो पहुंच गए। उन्होंने उसके घोड़े की दुम को पकड़कर उसको रोक लिया, सवार को उसके ऊपर से उठाया और ज़बरदस्ती अपने घोड़े पर अपने आगे बिठा लिया और उसके बाद घोड़ा दौड़ाते हुए अपने लश्कर में आ गए। इस किस्म के बहादुर लोग सफ़ैन और जमल की बाहमी लड़ाइयों में नौ हज़ार की तादाद में कट गए। हकीकत ये है कि अगर खिलाफत राशिदा के आखिर में आपस की लड़ाइयाँ शुरू ना हो गई होती तो ताकत और क़ुव्वत का बेपनाह सैलाब जो अरब से उठा था, एशिया, अफ्रीका और यूरोप के तमाम इलाकों को तौहीद का इलाका बना देता। सिर्फ ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका ही मुमकिन तौर पर इससे मुस्तस्ना रह जाते, जो वसी समंदरों के दूसरी तरफ कदीम ज़माना में नाकाबिल अबूर थे। वो क्या चीज़ थी जिसने इस सैलाब के रुख को बाहर के बजाय ख़ुद अपनी तरफ मोड़ दिया? ये कहना बड़ी हद तक सही होगा कि ये एक ख़ानदानी झगड़ा था जिसने बढ़कर कौमी झगड़े की शक्ल इख्तियार कर ली और बिलाखिर सारी इस्लामी तारीख़ पर छा गया। छः सौ सात ईस्वी में सील अरम से मिलियन में आम तबाही आई। यहाँ के बाशिंदों ने अपने वतन को छोड़कर दूसरे इलाकों का रुख किया। उनमें से कबीला खुज़ा मक्का आया और हज़रत इस्माईल की औलाद को बेदखल करके मक्का पर काबिज़ हो गया। उसके बाद मुकामी बाशिंदे इधर उधर मुंतशिर हो गए। तकरीबन ढाई सौ साल तक कबीला खुज़ा मक्का पर काबिज़ रहा। कसा बिन कलाब पहला शख्स है जिसने कुरैश की बिखरी हुई ताकत को दोबारा मुनज़्ज़म किया और चार सौ चालीस ईस्वी में लड़ बढ़ कर खुज़ा से मक्का की सरदारी छीन ली।
कसा ने खाना काबा की मरम्मत की, रिफादा, सकाया, हिजाबा और क़ियादा के ओहदे कायम किए। कौमी निशान के तौर पर लोआ बनाया। कौमी असम्बली कायम की, जिसको दारुल नदवा कहा जाता था। उसके बाद कुदरती तौर पर कसा को तमाम कबाइल कुरैश की सरदारी हासिल हो गई। कसा के बाद कुरैश की सरदारी उनकी औलाद में जारी रही। ताहम तीसरी नस्ल में कसा के ख़ानदान में सरदारी पर झगड़ा शुरू हो गया। कसा का पोता हाशिम नहायत लायक और शानदार शख्सियत का आदमी था। उसने तिजारत करके ना सिर्फ अपने माल में इजाफ़ा किया, बल्कि कुरैश को भी बैनुल अक़वामी ताजिर के मकाम पर पहुँचा दिया। उसने अपने भाइयों की मदद से शाह गुसान, शाह हबश, उमरा यमन और इराक़ व फ़ारिस की हुकूमतों से तिजारती मुआहदे किए और ख़ुसूसी मराआत हासिल की। वो कैसर रोम से ये परवाना हासिल करने में कामयाब हो गया कि कुरैश का तिजारती माल शाम व फ़लस्तीन में बग़ैर किसी टैक्स के दाखिल होता रहेगा। अब कुरैश के तिजारती काफ़िले गर्मी के ज़माने में शाम की तरफ जाने लगे, क्योंकि वो ठंडा और शादाब इलाका था, और जाड़े में यमन की तरफ सफ़र करने लगे, जो कि गर्म इलाका है। हाशिम के हुस्न तदब्बुर से कुरैश की इक़्तिसादियात ने बहुत तेज़ी से तरक्की की और नतीजतन सारे कबीले में उनकी अज़मत कायम हो गई। हाशिम की इस इज़्ज़त और तरक्की ने ख़ानदान की दूसरी शाख के अंदर उनके ख़िलाफ़ मुनाफ़सत पैदा कर दी। हाशिम के भाई अब्द शम्स और उनसे ज़्यादा उनके बेटे उमैया को हाशिम की सरदारी नापसंद थी। उमैया ने उसको अपने चचा से छीनने की बहुत कोशिश की, मगर कामयाब ना हो सके। हत्ता कि इसी रंजो गम में वो एक बार मक्का छोड़कर शाम चले गए और दस साल तक वहाँ पड़े रहे। हाशिम के बाद दोबारा उनके बेटे अब्दुल मुत्तलिब अपनी वजाहत और सलाहियत की बिना पर कुरैश के सरदार हो गए और उमैया की औलाद इससे महरूम रही। इस तरह सरदारी कसा की हाशमी शाख में चलती रही और उसकी उमवी शाख को हासिल ना हो सकी। आठ हिजरी में जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दस हज़ार असहाब के साथ फ़तह मक्का के लिए रवाना हुए तो आपने एक मौका पर अपने चचा अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से कहा कि अबू सुफियान को लेकर रास्ते में किसी घाटी पर बैठ जाएं, ताकि अबू सुफियान, जो बदर के बाद कुरैश के सबसे बड़े लीडर थे, इस्लामी फ़ौज को गुज़रते हुए देखें।
हज़रत अब्बास ने ऐसा ही किया। जब वो अबू सुफियान को लेकर एक तंग पहाड़ी रास्ता की तरफ गए और वहाँ बैठने के लिए कहा तो अबू सुफियान को अंदेशा हुआ। उनकी ज़बान से बेसाख्ता निकला, बनी हाशिम क्या गद्दारी का इरादा है? इसके बाद जब दस हज़ार की तादाद में मुस्लिम फ़ौज सामने से गुज़री तो अबू सुफियान पर हैबत तारी हो गई। उन्होंने कहा, तुम्हारे भतीजे की हुकूमत आज बहुत अजीम हो गई है। ख़ानदान अब्द मनाफ की इन दो शाखों में ये चपकलिश इतनी बड़ी हुई थी कि ज़माना जाहलियत में यमन का एक शख्स कुछ सौदा लेकर मक्का आया। एक शख्स ने उसका सौदा ख़रीदने के लिए लिया और फिर उसको ना कीमत दी और ना सौदा वापस किया। वो एक टीले पर चढ़कर चीखने लगा। ये वाक़या अरब आन के इंतहाई ख़िलाफ़ था। चुनाचा बनो हाशिम के कुछ लोग उसकी मदद के लिए उठे। उन्होंने आपस में अहद किया कि मक्के में अगर किसी मुसाफिर और अजनबी को सताया गया तो वो उसकी पूरी हिमायत करेंगे। बनु हाशिम के साथ इस मुआहदे में बनु असद, बनु ज़हरा, बनु तमीम भी शरीक हो गए। मगर अब्द शम्स का ख़ानदान बनु हाशिम के ख़ानदान पर अपनी जलन की वजह से मुआहदे में शरीक नहीं हुआ। इस तरह के वाक़यात जो तारीख़ की किताबों में मिलते हैं, बनु उमैया और बनु हाशिम के दरमियान इसी ख़ानदानी कश्मकश के मज़ाहिर हैं। क़ुसई बिन किलाब के ख़ानदान की दो शाखों में सरदारी की मुनासफत जारी रही। अक्सर छोटे छोटे झगड़े भी होते रहते। यहाँ तक कि हाशिम के ख़ानदान में पैगंबर पैदा हो गए। अब उमवी ख़ानदान की जलन अपने शबाब पर पहुँच गई। पहले उन्होंने नबूवत की मुखालफत करके बनी हाशिम को ज़ेर करना चाहा। फिर जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने तमाम मुखालफीन को शिकस्त देकर मक्का पर कब्ज़ा हासिल करने में कामयाब हो गए तो ज़ाहिर हो गया कि नबूवत की मुखालफत करना फ़ज़ूल है। अबू सुफियान उनके लड़के माविया और दूसरे उमवियों ने इस्लाम कबूल कर लिया। ताहम ये एहसास लोगों के अंदर बाकी रहा कि नबूवत के बाद सियासी इक़्तिदार बनी हाशिम के हाथ में ना जाने देंगे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने बाद अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बिन अबी तालिब को खिलाफत के लिए मौज़ूँ तरीन शख्स समझते थे, मगर गालिबन इसी अंदेशा की बिना पर वो आन जनाब को नामज़द ना कर सके। हज़रत उस्मान जो ख़ानदान उमैया की एक शाख से ताल्लुक़ रखते थे, उनकी शहादत के बाद जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को खलीफा बनाया गया तो बनु उमैया के लिए ये बिल्कुल नाकाबिल बर्दाश्त था।
हज़रत उस्मान की शहादत के बाद कसास के मसले ने उनको फौरी तौर पर एक कामयाब सियासी हरबा दे दिया। इस जज्बाती नारे ने उन्होंने मुसलमानों की बहुत बड़ी तादाद को अपने गिर्द इकट्ठा कर लिया। अगरचा वो इसमें कामयाब ना हो सके कि खलीफा चहारम को मनसब खिलाफत से हटा दें, ताहम माविया बिन अबी सुफियान बिन हरब बिन उमैया ने अपनी गवर्नरी से फ़ायदा उठाकर मुमलिकत इस्लामी के निस्फ़ से ज़्यादा हिस्से को सियासी तौर पर काट लिया। हज़रत उस्मान की शहादत के नाम पर अवाम में ऐसी आग भड़काई कि कुछ लोगों ने मजनूनाना तौर पर हज़रत अली को कत्ल कर दिया। जंग जमल और जंग सफ़ैन में नब्बे हज़ार मुसलमान कट गए और दस साल के लिए इस्लाम की तौसी का सैलाब रुक गया। वो दरअसल उमवियों और हाशमियों की उसी ख़ानदानी लड़ाई का शाखसाना था जिसने पूरी मिल्लत जिसने पूरी मिल्लत मुस्लिमा को अपनी लपेट में ले लिया। हसन बिन अली इस राज को अच्छी तरह समझते थे। यही वजह है कि वो अमीर माविया के हक़ में खिलाफत से दस्तबरदार हो गए। उन्होंने अपने छोटे भाई हुसैन बिन अली को भी मशवरा दिया कि खिलाफत के मामले से बिल्कुल अलग हो जाएं, क्योंकि लोग इसके लिए तैयार नहीं हैं कि नबूवत और खिलाफत दोनों को अलवी ख़ानदान में जमा होना बर्दाश्त कर लें। मगर हज़रत हुसैन की राय ये थी कि हक़ के लिए जान दे देना बातिल के आगे सर झुकाने से ज़्यादा बेहतर है। उन्होंने खिलाफत की राह में अपनी जान दे दी। ये वाक़या इकसठ हिजरी का है। इसके बाद उमवी हुकूमत कायम हो गई, मगर बनु उमैया को बनु हाशिम के ख़िलाफ़ जो बुग़्ज़ व अनाद था वो उनके इंतज़ाम मुल्की में ज़ाहिर होता रहा, हत्ता कि उनका ज़हन ये बन गया कि हाशिम की औलाद का ख़ात्मा कर दो ताकि मुस्तकबिल में कोई खिलाफत का दावेदार बाकी ना रहे। इन वजूह से वो फ़िज़ा पैदा ना हो सकी जिसमें बनु हाशिम अपनी सियासी हक तलफ़ी को भूल जाते। अंदर अंदर उनके दिल में जो मुखालफत की आग सुलगती रही, यहाँ तक कि एक सौ बत्तीस हिजरी के ख़ात्मे ने ये दूसरा इनकलाब देखा कि बनु अब्बास ने ईरानियों की मदद से बनु उमैया का ख़ात्मा कर दिया। बनु उमैया का फितना इंतहाई शदीद था, मगर वह तमाम तर सियासी था, इसलिए सियासत के साथ उसका ख़ात्मा हो गया। मगर बनु हाशिम से ये जवाबी गलती हुई कि खिलाफत को अपना हक साबित करने के लिए उन्होंने खिलाफत को अकीदे का मसला बना दिया। इस गलती ने एक सियासी कुज़िया को मजहबी हैसियत दे दी।
और इस इम्कान को हमेशा के लिए ख़त्म कर दिया कि दूसरे सियासी झगड़ों की तरह ये झगड़ा सिर्फ वक्ती नुकसान पहुंचाए और बाद की नस्लों के लिए महज तारीख़ का मौजू बनकर रह जाए। सियासत को मज़हब बनाने की इस गलती ने इस्लाम को जो नुकसानात पहुंचाए उनको शुमार नहीं किया जा सकता। मिसाल के तौर पर वज़ा हदीस का फ़ितना सबसे पहले इसी मुहर्रिक के तहत शुरू हुआ। बेशुमार हदीसें दोनों तरफ से घड़ी गईं। एक तरफ बनु हाशिम ने हज़रत अली की फजीलत में ये हदीस निकाली, मैं इल्म का शहर हूँ और अली उसका दरवाज़ा है। दूसरी तरफ फ़रीक सानी ने एक रिवायत घड़ी और कहा कि पूरी हदीस दरअसल इस तरह से है, मैं इल्म का शहर हूँ, अबू बकर उसकी बुनियाद है, उमर उसकी दीवार है, उस्मान उसकी छत है, अली उसका दरवाज़ा है। इस किस्म की चीज़ों से इस्लाम को जो अमली नुकसान पहुँचा उसकी तलाफ़ी अब मुमकिन नहीं। ताहम ये अल्लाह का बहुत बड़ा फ़ज़ल करम है कि उसने अपनी रहमत ख़ास से कुरान को महफूज कर दिया। अगर ऐसा ना होता तो उन झगड़ों और उनके पैदा करदा फ़ितनों में दीन हक गुम हो जाता और अल्लाह के बंदे क़यामत तक के लिए बेआमेज़ सच्चाई को जानने से महरूम हो जाते। तारीख़ की तमाम कामयाबियाँ बाहमी इत्तफ़ाक़ का नतीजा है और तारीख़ की तमाम नाकामियाँ बाहमी इख्तलाफ़ का नतीजा। इंसान ख्वाह ज़ाती तौर पर नेक और मुखलिस क्यों ना हो, उनमें एक दूसरे से शिकायत पैदा होना बिल्कुल नागुज़ीर है। किसी न किसी वजह से, हत्ता कि बाज़ औक़ात बिला वजह भी दो अफराद या दो गिरोहों में इख्तलाफ पैदा हो जाता है। इसलिए इत्तेहाद की वाहिद सूरत ये है कि इख्तलाफ को बर्दाश्त किया जाए, क्योंकि इख्तलाफ से खाली इंसानी मुआशरा इस ज़मीन पर मुमकिन ही नहीं। वही लोग कोई बड़ा काम कर सकते हैं जो ज़ाती एतबारात पर कौमी एतबारात को तरजीह दे सकें, जो अपने आप को इतना ऊपर उठा चुके हों कि इख्तलाफी बातों को नज़रअंदाज करके अमली इत्तेहाद पर कायम रहें। ऐसे लोगों के लिए कोई रुकावट रुकावट नहीं बनती। किसी दुश्मन की साजिश या अदावत को उनको नुकसान पहुंचाने वाली साबित नहीं होती। उनका हर हाल में मुत्तहिद रहना एक ऐसी ताकत बन जाता है जो हर इम्कानी सूरत हाल से निमटने की यकीनी ज़मानत होता है। उसके बरक्स जो लोग ज़ाती शिकायतों से ऊपर उठकर सोचना ना जानते हों, जो ज़ाती इख्तलाफात को इज्तिमाई मुफाद पर कुर्बान ना कर सकें, वो कभी कोई बड़ा काम नहीं कर सकते। उनकी कोशिशें या तो महदूद होकर रह जाती हैं या ख़ुद अपने भाइयों को नुकसान पहुंचाने में इस्तेमाल होती हैं। ऐसे लोग अपने वसाइल और मवाक़े को अपने अंदरूनी झगड़ों में बर्बाद करते रहते हैं। उनके अंदर हमेशा ऐसे कमज़ोर गोशे बाकी रहते हैं जहाँ से उनका दुश्मन उनके अंदर घुस आए और उनके बारे में अपने ख़तरनाक मंसूबों को पूरा कर सके। ये इख्तिलाफ़ी सियासत उस वक्त और ज़्यादा मोहलिक हो जाती है जबकि उसको अकीदा बना लिया जाए। सियासी इख्तिलाफ़ कभी ना कभी ख़त्म हो जाता है, मगर जब उसको एतक़ादी इख्तिलाफ़ का दर्जा दे दिया जाए तो उसके ख़त्म होने की कोई सूरत नहीं, यहाँ तक कि खुदा ख़ुद ज़ाहिर होकर फ़ैसला फ़रमा दे। सब हेडिंग हैवानियत की सतह पर। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ज़माना हुकूमत में बहर कुलज़म की मशरकी शाख के किनारे एलात के मुकाम पर यहूदियों की आबादी थी। उन्होंने कानून सब्त की खिलाफ वर्जी की। उनकी शरीयत में सब्त सनीचर के दिन मुआशी सरगर्मियाँ ममनू थीं, मगर वो इस दिन मछली का शिकार करने लगे। सनीचर के दिन मछलियाँ कसरत से दरिया में आती थीं और बकिया दिनों में पानी के नीचे चली जाती थीं। यहूद ने यह शरई तदबीर की कि दरिया के किनारे गड़े बनाए। वो दरिया का पानी वो दरिया का पानी काट कर गड़े में मिला देते। सनीचर के दिन जब मछलियाँ गड़े में आ जाती तो वह निकलने का रास्ता बंद कर देते। अगले दिन इतवार को वो इन मछलियों को पकड़ लेते। ये तदबीर वो इसलिए करते थे ताकि उन पर यह बात सादिक ना आए कि वो सब्त के दिन शिकार करते हैं। दीन के नाम पर यह बेदीनी अल्लाह को इतनी ज़्यादा नापसंद हुई कि उन पर अल्लाह की लानत हुई। वो बंदर और सुअर बना दिए गए। अमलन यही हालत अगरचा पूरी कौम यहूद की थी, ताहम एक ख़ास मुकाम के यहूदियों के बातिन को गालिबन ज़ाहिरी तौर पर भी मुजस्सिम कर दिया गया ताकि दूसरों के लिए इबरत हो। बंदर और सुअर बनाने से क्या मुराद है, इस बारे में मुफस्सिरीन की दो राय हैं। अक्सरियत ने ज़ाहिर अल्फाज पर क़ियास करते हुए ये मुराद लिया है कि मज़कूरा गिरोह हकीकी मानों में बंदर और सुअर बना दिए गए। जहाँ तक हदीस का ताल्लुक़ है, उससे कोई वाज़ेह बात साबित नहीं। हदीस में सिर्फ इतना है कि आपसे पूछा गया कि मौजूदा बंदर और सुअर क्या कदीम मस्ख शुदा अकवाम की नस्लें हैं? आपने फरमाया नहीं, ये हैवानात हमेशा से इसी तरह हैं। मुजाहिद का ये कौल नकल किया गया कि वो बंदर की सूरत में तब्दील नहीं किए गए, बल्कि उनके दिल मस्ख कर दिए गए।
अबू अल आलिया का कौल है कि कोनो क़िरादत खासीन से मुराद ये है कि वो पस्त और हकीर बना दिए गए। यही राय कतादा और रबी और अबू मालिक की भी है। तफसीर इब्न कसीर अल जज़ाइरुल अव्वल, सफ़ा 105 106। मौजूदा ज़माने के मुफस्सिरीन में शेख रशीद रज़ा ने भी इसको इख्तियार किया है। अलमनार। सुअर की खसूसियत क्या है? सुथरी चीज़ को छोड़कर गंदी चीज़ को अपनी खुराक बनाना। उसकी एक सूरत वो है जो कमाई और लेन देन में ज़ाहिर होती है। आदमी हलाल ज़राए पर काना ना रहकर हराम से अपना पेट भरने लगता है। दूसरी सूरत वो है जिसको कुरान में इन लफ्ज़ों में बयान किया गया है, अगर वो हिदायत का रास्ता देखें तो उसको अपना रास्ता ना बनाएं और अगर गुमराही का रास्ता देखें तो उसको अपना रास्ता बना लें। ऐसे लोगों का हाल ये हो जाता है कि वो मस्बत चीज़ों की बजाय मनफी चीज़ों की तरफ दौड़ने लगते हैं। उनको इस्लाह के कामों की तरफ रग़बत नहीं होती, अलबत्ता ऐसे कामों की तरफ वो तेज़ी से लपकते हैं जिनका नतीजा नस्लों और खेतों की हलाकत हो। उनके सामने तामीरी काम के मवाक़े खुले होते हैं, मगर वो उनको छोड़कर तखरीब के रास्तों में तेज़ी दिखाते हैं। इब्ना नौ के लिए नफ़ा बख्श बनने का शौक़ उनमें नहीं उभरता, अलबत्ता उनको नुकसान पहुंचाने के नारे पर वो बआसानी जमा हो जाते हैं। खामोश खिदमत में उनके लिए अपील नहीं होती, अलबत्ता नुमाइशी हंगामों में वो खूब दिलचस्पी दिखाते हैं। हकीकी फ़ायदे के मंसूबों में उनके लिए कोई कशिश नहीं होती, अलबत्ता बेफ़ायदा मशगलों में वो अपना वक्त और माल खूब खर्च करते हैं। हत्ता कि नौबत यहाँ तक पहुँचती है कि उनको खुदाए वाहिद की परस्तिश की तरफ बुलाइए तो वो लब्बैक ना कहेंगे, अलबत्ता ज़िंदा या मुर्दा शख्सियतों की पूजा के नाम पर वो जोग दर जोग इकट्ठे हो जाएंगे। बेदीनी को दीन के नाम पर करना बदतरीन जुर्म है। उसका नतीजा ये होता है कि धीरे धीरे आदमी के अंदर से सही और गलत का फ़र्क मिट जाता है। वो एक बेहिस इंसान बन जाता है। दीन और बेदीनी दोनों उसको यकसा दिखाई देने लगते हैं। वो इंसानियत की सतह से गिर कर हैवानियत की सतह पर आ जाता है, हत्ता कि वो नौबत आती है जबकि उसमें बंदर और सूअर की अखलाकियात पैदा हो जाती हैं। बंदर की खसूसियत क्या है? फसाद और बेहयाई। किसी मकान में बंदरों का गौल दाखिल हो जाए तो वो फ़ौरन बेमायनी उछल कूद और तोड़ फोड़ शुरू कर देगा। ऐसा ही कुछ हाल उस कौम का हो जाता है। वो ज़बान से खुदा का इनकार नहीं करती, ताहम अमलन वो खुदा की ज़मीन पर इस तरह रहने लगती है जैसे उस ज़मीन का कोई मालिक ही नहीं है, जैसे ना कभी खुदा से उसका सामना होना है और ना अपने किए का हिसाब देना है। बदनज़मी, गैर ज़िम्मेदाराना ज़िंदगी, बेमायनी कार्रवाइयाँ, आपस की छीन झपट, एक दूसरे पर गुर्राना, हमदर्दी और इंसाफ के बजाय जुल्म फसाद को अपना शेवा बना लेना, ये उसकी आम ज़िंदगी हो जाती है। ऐसे लोग बज़ाहिर इंसान मगर अमलन बंदर सिफ्त हो जाते हैं। वो इंसानों की आबादी में इस तरह रहने लगते हैं जैसे बंदर जंगलों की आबादी में। सब हेडिंग कितना फ़र्क। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर से रिवायत है, वो कहते हैं कि जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हुई तो मदीना में नफ़ाक ने सर उठाया और अरब और अजम में उर्तदाद फैल गया। लोग कहने लगे कि वो शख्स दुनिया से चला गया जिसकी वजह से अरब को खुदा की मदद मिलती थी। उस वक्त खलीफा अव्वल हज़रत अबू बकर सदीक ने मुहाजिरीन और अंसार को जमा किया और कहा कि इन अरबों ने अपनी बकरियों और अपने ऊँटों को रोक दिया है और अपने दीन से फिर गए हैं और अजम के लोग नहावंद में जमा हैं ताकि हमसे जंग कर दें। उन लोगों का गुमान है कि वो शख्स जिसकी वजह से तुम्हारी मदद की जाती थी वो वफ़ात पा गया। ऐ लोगो, इस मामले में मुझे मशवरा दो। रावी कहते हैं कि हज़रत अबू बकर की तकरीर के बाद लोग सर झुकाकर खामोश हो गए और देर तक खामोश रहे। आखिर हज़रत उमर बिन अल ख़त्ताब गोया हुए और उन्होंने कहा, हज़रत अबू बकर के सवाल के बाद लोग क्यों देर तक खामोश रहे? उसकी वजह उनकी संजीदगी और उनका तकवा था। ये वो लोग थे जो पहले सोचते थे और उसके बाद बोलते थे। वो हर कौल और हर फजल से पहले अल्लाह से हिदायत और रहनुमाई की दुआ करते थे। जब खलीफा अव्वल ने मज़कूरा मसला उनके सामने रखा तो अपने मिजाज के मुताबिक सब के सब सोच में गर्क हो गए। हर एक दिल ही दिल में अल्लाह की तरफ मुतवज्जा हो गया। यही वो चीज़ थी जिसने हर एक पर खामोशी तारी कर दी। हकीकत ये है कि उनकी ये खामोशी एक अजीम गुफ्तगू थी। उनका ये सर झुकाना सबसे बड़ा इकदाम था। चुनाचा वो जब बोले तो उनका बोल तमाम बोलों पर भारी हो गया। जब वो उठे तो उनका उठना तमाम दुश्मनों को पस्त करने के लिए हम मायनी बन गया, क्योंकि उनका बोल खुदा की रहनुमाई के तहत था। उनके इकदाम में खुदा की मदद उनके साथ शामिल हो गई थी। अब देखिए कि इस मामले में मौजूदा मुसलमानों, ख़ास तौर पर उनके रहनुमाओं का क्या हाल है। उसका मंज़र देखना हो तो मुसलमानों की किसी ऐसी मजलिस में शरीक होकर देख लीजिए जो इस नौइयत के हंगामी मसले पर इकट्ठा हुई हो, मसलन फ़लस्तीन, फ़िरका वाराना फ़साद, बाबरी मस्जिद, सलमान रुश्दी जैसे मसाइल, आप देखेंगे कि मौजू का ज़िक्र छिड़ते ही हर आदमी लिसानी जहाद का शहंशाह बन गया है। हर आदमी पुरजोश तौर पर ये चाहता है कि वो सबसे पहले बोले और आतिशी अल्फाज की पूरी डिक्शनरी को बयक वक्त अपनी ज़बान से दोहरा डाले। मगर ये लफ्ज़ी जोश दिखाने वाले अमल के वक्त फसड्डी साबित होते हैं। मार्च के मौजू पर तकरीरों का दरिया बहाने वाले मार्च की तारीख आने के बाद खामोश होकर घर में बैठ रहते हैं। बोल में आगे रहने वाले अमल में पीछे रह जाते हैं। बहस में सबसे पहले खड़े होने वाले उस वक्त सर झुकाकर पीछे हट जाते हैं, जबकि अमली इकदाम का वक्त सर पर आ गया हो। जो बर्तन जितना ज़्यादा खाली हो वो उतना ही ज़्यादा आवाज़ देता है। इसी तरह जो आदमी जितना ज़्यादा बेअमल हो उतना ही ज़्यादा वो पुरशोर अल्फाज बोलता है। बोलने वाले करते नहीं और करने वाले बोलते नहीं। और हकीकत की दुनिया में करने की कीमत है, ना कि बड़े बड़े अल्फाज हवा में बखेरने की। सब हेडिंग उल्टा नतीजा। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दावत का आगाज़ अरब के शहर मक्का से किया। उस वक्त मक्का में कबीला कुरैश के लोगों का गलबा था। वो आपके सख्त मुखालिफ हो गए। इस इब्तदाई ज़माना में कुरैश ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ जो कार्रवाइयाँ की, उनमें से एक कार्रवाई ये थी कि वो वलीद बिन अल मुगीरा के पास जमा हुए, जो उनके दरमियान अपनी दानिश्वरी और अपनी तजर्बाकारी की वजह से मशहूर था। उन्होंने वलीद से कहा कि हम चाहते हैं कि मोहम्मद के बारे में ऐसी बातें लोगों के दरमियान फैला दें कि वो उनसे मुतवहश हो जाएं।
और उनकी बातों पर ध्यान ना दें। उसके बाद उन लोगों के दरमियान मशवरा हुआ कि लोगों के सामने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्वीर किस तरह पेश की जाए। किसी ने कहा कि हम ये मशवरा करें कि वो काहिन हैं। किसी ने कहा कि हम उनको दीवाना बताएं। किसी ने ये कहा कि हम उनको शायर कहें। वलीद ने इस किस्म की तमाम रायों को रद्द कर दिया। उसने कहा कि हम काहिन और दीवाना और शायर को जानते हैं। मोहम्मद का कलाम उनमें से किसी के कलाम के मुशाबे नहीं। तुम इस किस्म की जो बात भी लोगों से कहोगे उसका झूठ होना ज़ाहिर हो जाएगा। लोगों ने वलीद से कहा कि फिर तुम ही बताओ कि हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या कहें। उसने कहा कि सबसे करीब तर बात यह है कि उनको जादूगर बताया जाए और ये कहा जाए कि वो एक ऐसा साहिराना कलाम पेश कर रहे हैं जिसके ज़रिए से ख़ानदान के अफराद में जुदाई हो गई है और एक रिश्तेदार दूसरे रिश्तेदार से कट गया है। कुरैश के लोग इस राय पर मुत्तफ़िक होकर अपने अपने ठिकानों की तरफ चले गए। उसके बाद जब हज का ज़माना आया और अरब के मुख्तलिफ़ हिस्सों से बड़ी तादाद में लोग ज़ियारत काबा के लिए मक्का आने लगे तो कुरैश के मुखालफीन मक्का के चारों तरफ रास्तों पर बैठ गए। जो शख्स उनके पास से गुज़रता उसको रोकते और बताते कि देखो ये शख्स मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जादूगर है, वो साहिराना बातें करता है, तुम मुझसे बच कर रहो। इब्ने इसहाक कहते हैं कि कुरैश ने इस मुत्तफ़िका राय पर बाकायदा अमल किया। चुनाचा हज के बाद जब ये तमाम आने वाले लोग अपनी बस्तियों को वापस हुए तो वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक मज़कूरा ख़बर भी अपने साथ ले गए और जो लोग ज़ियारत काबा के लिए मक्का नहीं आ सके थे उनको कुरैश की बात बताने लगे। इस तरह रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा अरब के तमाम शहरों में फैल गया। यही वो चीज़ है जिसको कुरान में दूसरे मुकाम पर रफ़ा ज़िक्र कहा गया है। जब हक का एक दाई हक की दावत लेकर उठता है तो वो लोग उसके मुखालिफ हो जाते हैं जिनके क़यादती मसाले या मुआशी मफादात उससे टकरा रहे हों। वो दावत और दाई के दुश्मन बन जाते हैं। वो उसके ख़िलाफ़ बेबुनियाद इल्ज़ामात घड़ते हैं और उनको चारों तरफ फैलाते हैं ताकि दाई लोगों के दरमियान बदनाम हो जाए, लोग उसकी बातों पर तवज्जो देना छोड़ दें। मगर लोगों की मुखालफाना कोशिशों का अमली नतीजा बरक्स सूरत में निकलता है। दाई को नाकाम करने की कोशिश।
दाई के पैगाम को फैलाने का सबब बन जाती है। बदनाम करने की कोशिश अमलन लोगों के अंदर तजस्सुस का मादा पैदा करती है। वो दाई और दावत के बारे में मज़ीद जानने के शाइक हो जाते हैं। इस तरह दावत का दायरा वसी से वसी तर हो जाता है। उसकी वजह यह है कि इंसान बुनियादी तौर पर एक माकूलियत पसंद मखलूक है। वो किसी बात को सिर्फ़ उस वक्त मानता है जबकि उसकी अकल भी उसके हक़ में गवाही दे रही हो। चुनाचा मुखालफीन जब अपनी बेबुनियाद बातें लोगों के दरमियान फैलाते हैं तो वो ख़ुद अपनी अंदरूनी फ़ितरत के तकाज़े के तहत लोग उसका मुआजना करने लगते हैं। वो चाहते हैं कि इसके बारे में मज़ीद तफसीलात जाएँ और पूरी मालूमात की रोशनी में अपनी राय कायम करें। इस तरह दाई के मुखालफीन इस बात का ज़रिया बनते हैं कि दाई जिन लोगों तक बज़ात ख़ुद नहीं पहुंच सका था, उन लोगों तक भी दाई की बात पहुंच जाए। यही वजह है कि दाई हक के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा हमेशा दाई के खाने में जाता है। इस तरह ज़्यादा वसी हल्का में दाई की बात पहुंच जाती है। वो ख़ुद तलाश करके दाई के कलाम तक पहुंचते हैं और उसको सुनकर या पढ़कर तफसीली मालूमात हासिल करते हैं। उसका आखिरी नतीजा ये होता है कि जिन लोगों के दिलों में सच्चाई की तलब होती है, वो दाई के दीन को इख्तियार करके उसके साथी बन जाते हैं। आदमी अगर सही मानों में हक को लेकर उठे तो ना सिर्फ उसका बराह रास्त अमल दावत को फैलाने का ज़रिया बनता है, बल्कि मुखालफीन का मुखालफाना अमल भी बिलवास्ता तौर पर उसकी दावत की तौसी व इशाअत का ज़रिया बन जाता है। मुखालिफ की मुखालफत से ना घबराइए, बल्कि अपने आप को पूरी तरह हक पर खड़ा कर लीजिए और उसके बाद आपके मुखालफीन का मनफी शोर गुल भी आपके हक़ में एक मुस्बत सरमाया बन जाएगा।